हेलो गाइस, आपको मेरा ऑडियो वीडियो दोनों क्लियर है guys? Hello guys, audio video दोनों क्लियर है ना? चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का section. This is a general science most expected question का सीरीज नंबर 27। तो अभी तक मैं आपको पूरे 26 सीरीज करा चुकी हूँ, यानी कि मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आपके पास मेरी 26 क्लासेस के आ गए होंगे। Hello Aparajita, hi, hello Rohit, hello Rashmi, hello Jaipur Yadav ji. So guys, जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले सेशन को लाइक कर दीजिए ताकि हम लोग अपने सेशन को आगे बढ़ाएं और मैक्सिमम उसको शेयर कीजिए, ठीक है। चलिए Krishan Pal ji, good evening. So guys start करते हैं आप लोगों के साथ। तो अपने जो ऑनगोइंग कोर्सेज चल रहे हैं उनके बारे में थोड़ा सा रिमाइंडर देना चाहूंगी। This is a practice course on general science PYQ section चल रहा है मेरा unacademy प्लस पर। सिक्स अप्रैल से स्टार्ट हुआ था और पूरा थर्टी अप्रैल तक ये कोर्स चल रहा है। तो आप प्लस स्टूडेंट हैं या प्लस का सब्सक्रिप्शन यदि ले सकते हैं तो सेवन पी एम पर मेरा यहाँ पर क्लास होता है। Welcome Devendra ji, hello good evening and hello Abhishek, hello Ekanta, hello good evening Amrish. Crash course second जो कोर्स चल रहा है गाइस, तो वो क्रैश कोर्स है जो 12 अप्रैल से स्टार्ट हुआ था, जिसकी टाइमिंग है 10 PM. Special class on Unacademy, special class यानी कि ये बिल्कुल फ्री क्लासेस होती हैं जिसकी मेरी डेली टाइमिंग तो नहीं है लेकिन अल्टरनेट डेज पर टाइमिंग जरूर है, यानी कि मंडे, वेनसडे, फ्राइडे और संडे को थ्री टू फोर पीएम। तो वीक में फोर डेज आप मुझे तीन से चार में ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं किया तो वो लाइक कर दे। Welcome Asha ji, hello, session को लाइक कीजिएगा। YouTube class guys Tuesday, Thursday और सैटरडे को मेरा यूट्यूब क्लास फाइव पीएम पर होता है। चैनल का नाम है unacademy live रेलवे, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए विद बेल आइकन ताकि जब भी नोटिफिकेशन आएगा क्लास का आपको सबको मिलता रहेगा। Hello Rashmi, hello Abhishek, hello Piyush, hi. So यदि आप unacademy पर प्लस के लिए सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो NIBHAYT10 मेरा कोड यूज कर सकते हैं, जिससे आपको टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट इसके लिए मिल जाएगा। Okay, hello Anurag, hello Abhishek, hello Venkata. सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। सो, चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें। जिन्होंने चैनल को अभी तक लाइक नहीं किया वो सबसे पहले तो लाइक कीजिए, then उसको शेयर कीजिए। सो गाइस आपका काम है कि आप सबसे पहले चैनल को लाइक कीजिए, then share कीजिए ताकि और लोग हमारे साथ जुड़ पाए। Welcome Rajan, hello Imran, hi, hello Sachin. So question number one आपको दे रही हूं।
स्टार्ट करते हैं आप लोगों के साथ आज का सीरीज। क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग भूकंप तरंगों की रिकॉर्डिंग के लिए किया जाता है? Good evening Sohail, hello. Good evening Imran, hello. Which of the following device is used for recording earthquake waves? Earthquake waves की जो रिकॉर्डिंग है उसके लिए किस इंस्ट्रूमेंट का उपयोग करते हैं? Welcome Uma Shankar ji, hello Sachin. चलिए जल्दी से आंसर करो गाइस, भूकंप तरंगों या अर्थक्वेक जो डिवाइस है वो कौन सी है? चलिए, हेलो शिबा, गुड इवनिंग। भूकंप तरंगों अर्थक्वेक वेव्स के लिए बैरोग्राफ, हाइड्रोग्राफ, पेंटोग्राफ या फिर सेस्मोग्राफ। आंसर सबके आने चाहिए। सेशन को लाइक सभी लोग कीजिए गाइस, सेशन को लाइक करो सबसे पहले। राइट आंसर है option number D, seismograph. It is a seismograph. तो भूकंप तरंगों यानी कि जो वेव्स होती है उनको मेजर करने के लिए हम सेस्मोग्राफ का यूज करते हैं, इसीलिए भूकंप की जो स्टडी होती है उसे हम लोग सेस्मोलॉजी कहते हैं, सेस्मोलॉजी, ठीक है, भूकंप विज्ञान सेस्मोलॉजी। और जो वेव्स होती है उन्हें साश्मिक वेव्स कहते हैं, ठीक है, ओके। सेस्मोग्राफ होता है मेनली आपका जो एक ग्राफ हम लोग प्लॉट करते हैं। यहाँ पर कुछ वर्ड्स आए उनको भी एक बार देख लेते हैं। बैरोग्राफ, बैरोग्राफ मेनली आपका प्रेशर के लिए लिया जाता है, ठीक है, ये प्रेशर के लिए होता है। हाइड्रोग्राफ वाटर के लिए होता है। यहाँ पर एक और न्यू वर्ड आपको लग रहा होगा, पेंटोग्राफ। तो ये जो या रिक्टर स्केल पर मेजर करते हैं भूकंप को, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो जो पेंटोग्राफ है ये क्या होता है? तो पेंटोग्राफ मेनली होता है जो इलेक्ट्रिक ट्रेन होती है, जो आपकी इलेक्ट्रिक ट्रेन होती है उनकी जो रूफ होती है, इलेक्ट्रिक ट्रेन के रूफ को मेजर करने के लिए हम बनाते हैं पेंटोग्राफ। इलेक्ट्रिक ट्रेन का जो रूफ सिस्टम होता है उसके लिए यूज किया जाता है पेंटोग्राफ। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भोजन की ऊर्जा किसमें मापी जाती है? आपको बताना है। Energy of food is measured in kelvin, calorie, bushel या इनमें से कोई नहीं। Energy of food is measured in. Hello Ranjeet ji, hello, hello Shikha ji, welcome. Actually electric current mainly electric trains की जो रूफ सिस्टम होता है उसके लिए मेजर करते हैं हम पेंटोग्राफ से।
भोजन की ऊर्जा मापनी है तो आप कैल्विन यूज करोगे, कैलोरी यूज करोगे, बुशेल यूज करोगे या फिर कोई भी नहीं। ओके रश्मि आंसर देनी है option number B, Prajita answer B, right answer है, बिल्कुल सही है, कैलोरी। तो हम लोग कैलोरी को मेजर, कैलोरी में मेजर करते हैं जो हमारी फूड एनर्जी है। यहाँ पर एक न्यू यूनिट आती है बुशेल, ठीक है। तो जो बुशल है ये यूनिट ऑफ वॉल्यूम कहलाती है। जो बुशल होता है वो यूनिट ऑफ वॉल्यूम है, जिसको मेनली यूनाइटेड किंगडम में इसको ज्यादातर जो वॉल्यूम मेजर करते हैं वो बुशल यूनिट में करते हैं, ठीक है। नमस्ते निहाल जी, हेलो हेलो रेखा। चलिए, हवा का वेग किसके द्वारा मापा जाता है? Velocity of wind is measured by, आपको बताना है हवा का जो वेग है, वेलोसिटी ऑफ विंड है, वो किससे मेजर करोगे? स्पीडोमीटर से, टैकोमीटर से, अनीमोमीटर से या ऑडियोमीटर से? वन कैलोरी 4.2 जूल के बराबर होती है, बिल्कुल सही है अमरीश अभिषेक, बिल्कुल सही। चलिए आपको बताना है वेलोसिटी ऑफ विंड को किससे मेजर किया जाएगा? स्पीडोमीटर, टैकोमीटर, अनीमोमीटर या odometer? Okay Arvind C option, okay Shiva option number C, Rashmi C, okay very good, right answer है एनीमोमीटर। तो हम लोग जो विंड स्पीड मेजर करते हैं वो एनीमोमीटर से मेजर करते हैं। स्पीडोमीटर मेनली गाड़ियों में लगा होता है स्पीड मेजर करने के लिए। यहाँ पर एक टैकोमीटर आ रहा है, टैकोमीटर और देख लेते हैं। एक्चुअली ये रोटेशन करता है, यानी कि रोटेशन को मेजर करता है किसी शाफ्ट में या किसी मशीन में। किसी मशीन में जो रोट, रोटेशन है, ठीक है, उसको मेजर करता है टैकोमीटर। तो टैकोमीटर अगर आपको नहीं पता तो यहाँ पर जान लीजिए कि ये रोटेशन को मेजर करता है। जो ऑडोमीटर है मिली ये आपका ऑडिबल, ऑडिबल साउंड को करता है, ठीक है। हाँ, speed of motor, yes, motor की स्पीड ना तो रोटेशन, रोटेशन को मेजर करेगा, राइट। चलिए next, protozoa are classified on the basis of, आपको बताना है कि जो, good evening Sharma ji, hello. So protozoa जो हैं उनको किस बेसिस पर क्लासिफाई किया गया है? लोकोमोटरी ऑर्गन, शेप उनका, उनका नंबर ऑफ न्यूक्लियाई या उनका साइज। जो प्रोटोजोआ संघ के जंतु हैं उनको किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है? उनके लोकोमोटरी मतलब जो चलने वाले अंग होते हैं उनके द्वारा, उनके आकार के अकॉर्डिंग, उनके जो नाभिकों की संख्या होती है उसके अकॉर्डिंग या उनके साइज पर।
नमस्ते संतोष जी, हेलो। प्रोटोजोआ को किस बेसिस पर डिवाइड किया गया है? लोकोमोटरी ऑर्गन मतलब होता है उनके चलने फिरने वाले अंग, शेप उनका आकार। हेलो शुभाजीत, हाय। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे। रश्मि डी ऑप्शन पे जा रही हैं, अरविंद ए ऑप्शन के साथ। ओके, राइट आंसर है इसका option number A, locomotive organ. Locomotive का मतलब होता है चलने के लिए यूज होने वाले, चलने के लिए। अब प्रोटोजोआ, सबसे पहले बात हो रही है प्रोटोजोआ संघ की, तो प्रोटोजोआ के अंदर कौन आएगा? अमीबा, पैरामीशियम, युग्लीना। तो let's see, this is a paramecium, okay, ये पैरामीशियम है, ये आपका अमीबा है, this is a euglena and this is a Chlamydomonas, Chlamydomonas, ठीक है। सो यहां पर आपको पैरामीशियम दिख रहा है, युगलीना दिख रहा है, अमीबा दिख रहा है, और आपको एक और एक्वाटिक एनिमल यहाँ पर दिख रहा है जो कि प्रोटोजोआ संघ के अंदर आता है। अब यहाँ पर ये जो पैरामीशियम है, पैरामीशियम के में आपको क्या दिख रहा है स्ट्रक्चर? इसके सीलियाज दिख रहे हैं। These are the cilias, okay, so these are the cilia, cilia, ठीक है। अमीबा के अंदर क्या है? अमीबा में इस तरह का जो एक आउटग्रोथ है, ये जो बनते बिगड़ने वाला जो स्ट्रक्चर है, this is a pseudopodia, इसको क्या बोलते हैं? फॉल्स फीट, ठीक है, हिंदी में बोलते हैं कूटपाद और इंग्लिश में बोलते हैं सीडोपोडिया, ठीक है। युगलीना, युगलीना में आपको क्या दिख रहा है? एक फ्लैजिला मिलता, मिल रहा है, एक तंतु दिख रहा है, this is a flagella, flagella. तो आपको पैरामीशियम में सीलिया होते हैं, अमीबा में सीडोपोडिया होते हैं, युगलीना में फ्लैजिला होता है, और इसमें भी आपको क्या दिख रहे हैं? ये डाइफ्लैजिलेट है, इसमें दो फ्लैजिला मिल रहे हैं। इसका मतलब है प्रोटोजोआ संघ जो है वो लोकोमोटरी ऑर्गन की वजह से जाना जाता है, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट, अभी समझ में आ गया कि प्रोटोजोआ संघ को उसके लोकोमोटरी ऑर्गन से जाना जाएगा। Which of the following is a living fossil? आपको बताना है कि जो लिविंग फॉसिल है इनमें से कौन सा है? डायनासोरस, स्नेक, ट्वेट्रा या फिर लिजार्ड। एक लिविंग फॉसिल है ये। Good evening Ritesh, hello. चलिए, सो आपको बताना है लिविंग फॉसिल इनमें से कौन सा है।
ओके, सो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक, दिस इज अ ट्वेटेरा। जो ट्वेट्रा है वो ही एक लिविंग फॉसिल होता है, ठीक है। फॉसिल मेनली डेड जो पहले प्रिमिटिव है उनको हम फॉसिल कहते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर पूछा है लिविंग, जीवित जीवाश्म इसमें से कौन है? डायनासोर तो डेड हो गए हैं, स्नेक्स अभी लिविंग है लेकिन वो कोई फॉसिल नहीं है, but this is a tuatara. So let's see, this is a type of tuatara and it is a New Zealand animal और एक एंडेमिक स्पीशीज है ये न्यूजीलैंड, पूरे वर्ल्ड में आपको सिर्फ न्यूजीलैंड में ही ये मिलेगा और एकमात्र लिविंग फॉसिल कहलाता है। दिस इज अ ट्वेट्रा, ठीक है। Actually just like a lizard, ये आपको एक लिजर्ड की तरह नजर आएगा, but it is not a chameleon, not a lizard, this is a type of reptile, this is a type of reptile. ये एक सरीसृप का जंतु है। तो याद रखेंगे कि ये एकमात्र जो अर्थ पर लिविंग फॉसिल है वो यही है, सरीसृप, रेप्टाइल। नेक्स्ट, किस ऊतक में आपको बताना है किस ऊतक को रक्त ऊतक किसमें शामिल है? The tissue include the blood tissue. आपको बताना है इसमें से कौन सा ऊतक है जो ब्लड टिश्यू में आता है? मांसपेशीय ऊतक, संयोजी ऊतक, उपकला ऊतक या तंत्रिका ऊतक। जिन्होंने सेशन को लाइक नहीं किया प्लीज गाइस सेशन को लाइक कर देंगे। निहाल जी, स्नेक्स की बहुत सारी प्रजातियां अभी बची हुई हैं, लेकिन जो टोरेंट्रा था उसकी अभी प्रजातियां बिल्कुल नील हो गई हैं, एकमात्र प्रजाति बची है जो मैंने अभी आपको शो किया। B option, okay, right answer है बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी, संयोजी ऊतक, सो कनेक्टिव टिश्यू। तो जो ब्लड है क्या है? एक तरल संयोजी ऊतक, यानी कि फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, तरल संयोजी ऊतक है, पूरा कोऑर्डिनेशन बना के रखते हैं हमारे पूरे बॉडी ऑर्गन में, सर्कुलेट होता है। सो दिस इज अ संयोजी ऊतक, option number B. Next, this cell organelle organelle does not contain DNA. आपको बताना है इसमें से कौन सा ऐसा सेल का ऑर्गन ऑर्गेनेल है जिसमें डीएनए नहीं पाया जाता, जिसमें डीएनए नहीं मिलेगा। न्यूक्लियस में, माइटोकॉन्ड्रिया में, लाइसोसोम में या क्लोरोप्लास्ट में। हेलो सचिन, चलिए जल्दी से आंसर करेंगे। आपको बताना है इसमें किसमें आपको डीएनए नहीं मिलेगा, न्यूक्लियस में, माइटोकॉन्ड्रिया में, लाइसोसोम में या क्लोरोप्लास्ट में।
चलिए, सो राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही है आप लोग जो ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं, लाइसोसोम। तो हमारी पूरी सेल में सिर्फ एक केंद्रक, एक माइटोकॉन्ड्रिया और एक क्लोरोप्लास्ट, ये तीन ऐसे ऑर्गेनेल होते हैं जिसमें डीएनए पाया जाता है, बाकी किसी में भी डीएनए नहीं मिलेगा। सो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है आपका option number C. Next, pick the correct one. आपको इसमें से सही वाला कॉम्बिनेशन चूज करना है। सीरम, ब्लड और fibrinogen protein. Fibrinogen is a type of protein. तो आपको बताना है कि इनमें कौन सा स्टेटमेंट सही लग रहा है कि सीरम, ब्लड और फाइब्रिनोजन का कॉम्बिनेशन है। लिम्फ यानी जो लसिका होता है वो प्लाज्मा, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का कॉम्बिनेशन है। प्लाज्मा ब्लड में से लिम्फोसाइट को माइनस कर दीजिए तो प्लाज्मा बन जाएगा, या फिर ब्लड प्लाज्मा, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी को मिलाकर बनता है। कौन सा इसमें आपको सही लग रहा है? नो फरीन वैक्यूल में नहीं होगा। रश्मि ने जल्दी से आंसर किया ऑप्शन नंबर डी। बाकी लोग आंसर करेंगे प्लीज। कौन सा स्टेटमेंट सही लग रहा है? यहां पर राइट आंसर है, सही तो है आपका ऑप्शन नंबर डी। जो ब्लड है वो प्लाज्मा भी होगा ब्लड में, आरबीसी भी है और डब्ल्यूबीसी भी होती है, लेकिन यहां पर क्या आ रहा था? सीरम। तो सीरम में ब्लड में से आप जब प्रोटीन को माइनस करेंगे, ब्लड में अगर आपने प्रोटीन इंक्लूड कर दिया तो वो सीरम नहीं बन सकता, तो ब्लड में से आपको प्रोटीन को माइनस करना होगा तब जाके सीरम बनेगा। दूसरा ऑप्शन था लिम्फ। लिम्फ में आरबीसी हो ही नहीं सकता, तो ये भी ठीक नहीं है। लिम्फ में आरबीसी नहीं हो सकता, लिम्फ तो व्हाइट होता है, तो डब्ल्यूबीसी की अबंडेंस होगी, आरबीसी नहीं हो सकता। प्लाज्मा, प्लाज्मा में से लिम्फोसाइट नहीं, प्लाज्मा में से हम जो आपकी सेल्स होती हैं, ठीक है, जो सेल्स होती हैं उन्हें माइनस करते हैं, not lymphocyte only. So right answer आपका सिर्फ था ब्लड, प्लाज्मा, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ओके मोहित जी, चलिए। The region of biosphere reserve that is protected legally where no human activity take place is known as. जैवमंडल रिजर्व का वह क्षेत्र जो कानूनी रूप से संरक्षित है, जहां कोई भी मानवीय गतिविधि नहीं होती, उसे संक्रमण क्षेत्र कहते हैं, यानी ट्रांजिशन जोन, उसे बफर जोन बोलेंगे, उसे कोर जोन बोलते हैं, या इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है एक बायोस्फीयर रिजर्व जैव मंडल आगार का वो क्षेत्र जहां कानूनी, जो कानूनी रूप से संरक्षित है और मानव गतिविधि, ह्यूमन एक्टिविटी बिल्कुल नेग्लिजिबल है, हो ही नहीं सकती।
चलिए, तो आपको क्या बताना है, बायोस्फीयर रिजर्व का वो पार्ट जहां पर ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं है। मैंने कई बार आपको बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में बताया कि इंडिया में टोटल 18 बायोस्फीयर रिजर्व है, 18 हमारे बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। चलिए, सो राइट आंसर है इसका option number C. Yes, option number C is the right answer. This is the core part. So जो कोर जोन होता है वो सबसे सेंसिटिव एरिया होता है जहां पर कानून पूरी तरह से लगा होता है और मानव गतिविधि अलाउड नहीं है। तो इस चीज को हम एक बार अपने जोनेशन में देख लेते हैं। यहाँ पर आपको किसी बायोस्फीयर रिजर्व का एक बड़ा एरिया दिखा रहे हैं। बड़े एरिया में यहाँ पर आपको दिख रहा है this is a centre part core zone. इसके बाहर वाला जो पार्ट दिख रहा है this is a buffer zone. सबसे बाहर दिख रहा है ये आपका संक्रमण जोन है, ट्रांजिशन जोन। तो यहाँ पर सिर्फ एम लिखा है, एम का मतलब है मॉनिटरिंग। मॉनिटरिंग मतलब जो एनिमल यहाँ प्रोटेक्ट हो रहा है उसका क्या हो रहा है, निरीक्षण हो रहा है, उसकी निगरानी रखी जा रही है। वहां किसी भी तरह का ना तो ह्यूमन सेटलमेंट होगा, यहाँ हाउसेस बन रहे हैं, इधर कोई हाउस नहीं है, यहाँ कोई टूरिस्ट प्लेस नहीं है, इस जगह पर कोई रेजिडेंशियल एरिया नहीं है, कोई एजुकेशन रिसर्च नहीं हो सकती, कुछ भी नहीं हो सकता। This is a most sensitive area of a biosphere reserve. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Good evening Rajiv ji, hello. National aquatic animal of India, आपको बताना है भारत का राष्ट्रीय जलीय जानवर कौन है। National aquatic animal of India, sea horse, Ganga dolphin, blue whale या गैंगेटिक शार्क। आपको बताना है कि नेशनल जो एक्वाटिक एनिमल इंडिया का वो क्या है। जल्दी से आंसर देंगे और प्लीज सेशन को जिन्होंने लाइक नहीं किया वो सेशन को लाइक कर दें। Option number Nihal, option B के साथ जा रहे हैं Abhishek, okay. Rashmi B right answer है गंगा डॉल्फिन। सो जो गंगा डॉल्फिन है वो हमारा एक्वाटिक एनिमल है, ठीक है, यानी नेशनल एक्वाटिक एनिमल है। So Ganga dolphin national aquatic animal कब घोषित किया गया ये भी आपको पता होना चाहिए। So ministry of environment and forest notified the Ganga dolphin as a national aquatic animal on 18 May 2010। 18 मई 2010 को इसको national aquatic in pure and fresh water, ठीक है, यानी जरा भी इसमें ये एक फ्रेश वाटर एनिमल है और गंगा के गंगा होली है इसलिए इसको भी ऐसा आइकन दिया गया है। चलिए, और 2010 में नेक्स्ट Filament of fungi which have thread like appearance are called. आपको बताना है कवक में जो फिलामेंट होते हैं, जो तंतु होते हैं, उनको क्या कहते हैं? हाइफी, स्पोरेंजियम, कोनिडिया या माइकोराइजा। एक फंगी, एक फंगस जैसे एस्परजिलस हुआ, राइजोपस हुआ, इन फंगी में एक तंतु लाइक स्ट्रक्चर होता है, उसको क्या बोला जाता है? हाइफी, स्पोरेंजियम, कोनिडिया या माइकोराइजा। या अमरीश राइट, जो डॉल्फिन रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो बिहार में है, right. A option Farind A option दे रहे हैं, बाकी लोग और कोई आंसर देगा? ए, अभिषेक ए दे रहे हैं, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हाइफी कहते हैं उसको। सो गाइस जो फंगी है, एक बार हम स्ट्रक्चर देख लेते हैं। This is a type of fungi. Fungi में जो ये आपको थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये पूरा थ्रेड है, थ्रेड टाइप पूरा नीचे तक फैला हुआ है, ठीक है। ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है इसको क्या बोलते हैं? हाइफी। इसी को क्या बोलते हैं? हाइफी कहते हैं। तो ये इसकी पूरी एक बॉडी होती है, तो याद रखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इसका हाइफी होता है, ठीक है, हाइफी। जिन्होंने सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया तो सबसे पहले सेशन को लाइक करेंगे गाइस। बायोरेमिडिएशन, जैव उपचार, बायोरेमिडिएशन जो है वो इनमें से क्या है? Uses of microbes to create a new organism, नए जीवों को बनाने के लिए कोई तरीका है क्या bioremediation? Uses of anaerobic bacteria, यानी एनारोबिक बैक्टीरिया को क्रिएट करना से न्यू एंटीबायोटिक बनाने का तरीका है। Uses of microbes to destroy environmental pollutants, पर्यावरणीय प्रदूषकों को डिस्ट्रॉय करने के लिए माइक्रोब का यूज करना बायोरेमिडिएशन है। Uses of aerobic bacteria to create new vaccine, नई वैक्सीन के लिए एरोबिक बैक्टीरिया को यूज करना। आपको बताना यह है कि जैव उपचार या बायोरेमिडिएशन इनमें से किससे संबंधित है? बायोरेमिडिएशन। संतोष जी स्टार्टिंग में ही देखेंगे तो आपको एक थंब इंप्रेशन दिखेगा लाइक और डिसलाइक का। सो राइट आंसर है यहां पर ऑप्शन नंबर सी, Option number C is the right answer है। बायो रेमिडिएशन का मतलब ही होता है, बायो मतलब जैविक, रेमिडिएशन मतलब होता है किसी चीज का निवारण करना। तो बायो रेमिडिएशन किसी चीज का उपचार करना। तो जो एनवायरमेंटल पॉल्यूटेंट होते हैं, वातावरणीय प्रदूषक होते हैं, उनको हम लोग माइक्रोब्स का यानी कि बैक्टीरिया का यूज करके हटाते हैं। जैसे हम लोग वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट करते हैं, जल का ट्रीटमेंट करते हैं, जो वेस्ट वाटर होता है उसमें हम लोग माइक्रोब का यूज करते हैं। सो, जब हम माइक्रोब का यूज करते हैं उसी को बोलते हैं बायो रेमिडिएशन। अब याद रखेंगे, जो लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे थे बिल्कुल सही है। भारती जी आप ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रही थी, बिल्कुल। दीपक, रितेश बिल्कुल सही है। Next, dash is the name of dried skeleton of Venus flower basket. आपको बताना है एक वीनस फ्लावर बास्केट है, उसका जो सूखा कंकाल है उसको वो किसका है, यानी वीनस फ्लावर बास्केट किसको कहते हैं? यूप्लैक्टेला को, यू स्पॉन्जिया को, ल्यूकोसोलोनिया को या स्पॉन्जिला को। ये सभी जंतु पोरीफेरा संघ को बिलोंग करते हैं, जिनका छिद्रयुक्त शरीर होता है। उसमें आपको बस ये बताना है कि वीनस फ्लावर बास्केट इनमें से किसको कहते हैं? यूप्लैक्टेला को, यू स्पॉन्जिया को, ल्यूकोसोलोनिया को या स्पॉन्जिला को। आपके rrb ntpc और group d में एनिमल किंगडम जो है वो मेंशन हो रहा है सिलेबस में, तो उसके अकॉर्डिंग आपको इस तरह के जो किंगडम से रिलेटेड, फाइलम से रिलेटेड क्वेश्चन है वो एग्जाम्स में मिलने के चांसेस हो सकते हैं। चलिए, तो वीनस फ्लावर बास्केट किसको बोलते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यूप्लैक्टेला को। मैं बता देती हूँ यहाँ पर कि यूप्लैक्टेला को बोलते हैं, ठीक है। This is the right answer, Euplectella. ये एक टाइप का स्पंज होता है, ठीक है, जो देखने में एक्चुअली कॉलोनी बनाकर रहता है। तो कॉलोनी बनाने की वजह से ये एक ऐसा लगता है, मतलब इसकी अपीयरेंस ऐसी होती है कि लाइक का बास्केट, एक फ्लावर का बास्केट हो। यस फरीन, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है आप। लाइक this, आप इसका एक स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है, ऐसा कुछ। तो ये इसका स्ट्रक्चर है। अब ये जब समुद्र में पाए जाते हैं तो बिल्कुल अपीयरेंस देते हैं कुछ इस तरह का, ठीक है। This is a Euplectella, okay, Euplectella Hindi में भी बोलेंगे तो this is a Euplectella. एक बास्केट टाइप से दिखाई देता है, ठीक है। समुद्र में आपको इस तरह का ये ग्रुप में मिलेगा और इसका अगर आप एक सिंगल देखेंगे तो इस तरह का दिखेगा। जब ये गुच्छे में होते हैं तो like a basket, it is a just like a flower basket, okay. नमस्ते सौरभ जी, राम राम सा, वेलकम हियर. चलिए जल्दी से अब आप आंसर करेंगे।
Next, animal lacking excretory, respiratory and circulatory system. आपको बताना है इनमें से किन जानवरों में उत्सर्जन तंत्र, श्वसन तंत्र, संचार जो संरचनाएं होती हैं यानी सर्कुलेटरी मतलब आपका रक्त परिसंचरण तंत्र, वो अनुपस्थित होते हैं। ठीक है, इनमें से किन एनिमल में ये सब अनुपस्थित होगा? स्पंजिस में, टेपवर्म यानी कि जो आपके चपटे कृमि है, लीवर फ्लूक या थ्रेड वर्म्स। किसमें ना तो उत्सर्जन तंत्र होगा, ना श्वसन तंत्र अलग से होता है और ना ही कोई सर्कुलेटरी यानी रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। उनमें पूरा कैनाल सिस्टम होता है, सब नलिका के थ्रू काम होता है उनमें। चलिए, सो यहाँ पर जो राइट आंसर है जल्दी से करेंगे। कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जिनमें कुछ भी नहीं होता इस तरह का। नो, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर है स्पंजिस। एक्चुअली स्पंजिस में नाल प्रणाली होती है, नाल प्रणाली। नाल प्रणाली का मतलब क्या होता है? कैनाल सिस्टम, कैनाल। तो कैनाल सिस्टम होने की वजह से, yes right Deepak, canal system होने की वजह से ही इनमें किसी तरह का कोई ऐसा ऑर्गन या कोई ऐसा सिस्टम बन नहीं पाता। ठीक है, चलिए, तो these are, this is a type of sponge. ठीक है, ये ऐसे स्पंज होते हैं। स्पंज अगर आप देखेंगे तो मेनली आपको कोरल टाइप स्ट्रक्चर समुद्र में मिलेगा, तो इनके अंदर कोई भी ऐसा स्ट्रक्चर नहीं होता। अभी मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में एक यू प्लैक्टेला दिखाया था, उसका स्केलेटन व्हाइट था, और ओरिजिनली आप उसको देखें तो यू प्लैक्टेला आपको जस्ट लाइक it ऐसा कुछ दिखाई देता है। इस तरह से ये समुद्र में पाए जाते हैं। This is also a type of sponge category and belong to the phylum Coelenterata. तो जितने भी स्पंजेस होते हैं उनमें इस तरह का कोई सिस्टम नहीं होता। चलिए, सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। This cell organelle is, is responsible to extract energy from carbohydrates to form ATP, adenosine triphosphate. आपको बताना है इसमें से कौन सा सेल ऑर्गेनेल है जो कार्बोहाइड्रेट से एटीपी बनाने के लिए ऊर्जा के लिए जिम्मेदार है। यार Rashmi, this is a coral specially. चलिए आपको बताना है इसमें से कौन सा सेल ऑर्गेनेल है जो एटीपी को बनाता है, माइटोकॉन्ड्रियन, लाइसोसोम, राइबोसोम या क्लोरोप्लास्ट। तो कौन इसमें से बनाएगा?
चलिए सौरभ जी आंसर कीजिए please. This cell organelle is responsible for ATP production. This is a powerhouse of the cell. Yes, right answer है option number A, powerhouse of the cell. तो माइटोकॉन्ड्रिया को ही कहते हैं हम power house of the cell, जो कि आपका एटीपी के प्रोडक्शन में हेल्प करता है। यहाँ पर तीन ऑप्शन और हैं, उनको भी क्लैरिफाई कर लेते हैं। लाइसोसोम को हम लोग क्या कहते हैं? सुसाइडल बैग्स, ठीक है, आत्मघाती थैली, ठीक है, ठीक है। एंड राइबोसोम को हम लोग बोलते हैं, बोलते हैं प्रोटीन फैक्ट्री, प्रोटीन uh, जो सिंथेसिस करता है प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। और यहाँ पर जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं ये फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, उसके लिए जिम्मेदार होते हैं फोटोसिंथेसिस। तो तीनों आपको सबके फंक्शन भी पता होने चाहिए। लाइसोसोम सुसाइडल बैग है, राइबोसोम प्रोटीन फैक्ट्री होता है, mitochondria power house of the cell है और क्लोरोप्लास्ट फोटोसिंथेसिस करता है। Next, the name of a Karl Landsteiner is associated with the discovery of which of the following? आपको बताना है कि लैंडस्टीनर, कार्ल लैंडस्टीनर ने किसका डिस्कवरी किया था, ठीक है। वेलकम अमन, हेलो। चलिए, human endocrine system, human blood system या ब्लड ग्रुप, विटामिन बी के ग्रुप के लिए इन्होंने खोज की थी या फिर प्रोटीन के लिए की थी। रश्मि, फ्लावर में भी नहीं, ओनली फ्लावर में ही क्लोरोप्लास्ट होते हैं। क्लोरोप्लास्ट प्लांट सेल का फीचर है, एनिमल सेल का नहीं है। सो, यहां पर आपको लैंडस्टीनर का बताना है कि लैंडस्टीनर ने किसका खोज किया। सो राइट आंसर है blood groups, human blood groups की खोज की थी लैंडस्टीनर ने, ठीक है। और कब किया था? नाइनटीन हंड्रेड, उन्नीस सौ में इन्होंने खोज किया था ब्लड ग्रुप का। और सबसे पहले इन्होंने ए, बी और ओ, जो मेजर ब्लड ग्रुप है ए बी ओ, उन तीन की खोज की थी। ए बी को यहाँ पर नहीं लिया था, ठीक है। तो A B O system. Next, who among the following is the father of mutation theory of evolution? आपको बताना है उत्परिवर्तन सिद्धांत के जनक किसको माना जाता है? Alex Jeffrey, T H Morgan, Bateson या ह्यूगो डी ब्रीज। उत्परिवर्तन, फादर ऑफ म्यूटेशन किसको बोलते हैं? Alex Jeffrey, T H Morgan, Bateson या Hugo de Vries. So guys please session को लाइक कीजिए, जिन्होंने अभी तक लाइक बटन को हिट नहीं किया तो सबसे पहले आप लाइक बटन को हिट कीजिए और इसको सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा।
सो, यहाँ पर राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी। यस, बिल्कुल सही है Bharti ji, Rohit, Hugo de Vries. तो ह्यूगो डी ब्रीस को ही बोलते हैं फादर ऑफ म्यूटेशन। म्यूटेशन का मतलब क्या होता है? हिंदी में बोले उत्परिवर्तन। तो उत्परिवर्तन यानी अचानक से जीन में होने वाला कोई ऐसा परिवर्तन जो पहले कभी नहीं था और सडनली अपीयर हो जाता है, इसको बोलते हैं हम उत्परिवर्तन। ठीक है, एक्चुअली अमन मेंडल ने जीन की खोज, ठीक है, अनुवांशिकी की खोज की थी। अनुवांशिकी के जनक माना जाता है मेंडल को। म्यूटेशन उत्परिवर्तन होता है, ठीक है, अनुवांशिक मेंडल, लेकिन उत्परिवर्तन ह्यूगो डी ब्रीज ने। नेक्स्ट, वसा में घुलनशील विटामिन इनमें से कौन सा है? आपको बताना है फैट सॉल्युबल विटामिन इनमें से कौन है? Vitamin A, vitamin D, vitamin E या सभी। वसा में घुलनशील विटामिन इनमें से कौन है? Vitamin A, vitamin D, vitamin E या ऑल ऑफ द अबव। चलिए फैट सॉल्युबल विटामिन बताने हैं आपको, क्योंकि विटामिन दो टाइप के होते हैं, एक जल में घुलनशील वाटर सॉल्युबल और दूसरे होते हैं वसा में घुलनशील यानी फैट सॉल्युबल। तो यहाँ फैट सॉल्युबल पूछा जा रहा है कि इन तीनों में से या सभी फैट सॉल्युबल हैं या नहीं हैं। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सभी। चार विटामिन फैट सॉल्युबल होते हैं, ए, डी, ई और साथ में के। ये चार विटामिन आपके कौन से होते हैं? फैट सॉल्युबल होते हैं, ठीक है। बाकी जितने भी विटामिन है वो सब आपके वाटर सॉल्युबल होते हैं, ठीक है, वाटर सॉल्युबल होते हैं। सो राइट आंसर यहां पर क्या है आपका? Option number D. नेक्स्ट आपको बताना है मिथाइल, एक मिथाइल ग्रुप जब लगेगा तो उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला इनमें से क्या बनेगा? C H four, C H three, only C H या सी एच टू। यदि मिथाइल ग्रुप लगाना है या बनाना है तो क्या लगेगा इनमें से? C H four, C H three, C H या C H two. Methyl group, so methyl group के लिए आप सी एच फोर लगाएंगे, सी एच थ्री लगाएंगे, सी एच लगाएंगे या सी एच टू यूज करेंगे। रश्मि ऑप्शन बी दे रही है, पूनम बी, ओके। बाकी लोग आंसर देंगे जल्दी जल्दी।
दीपक बी। जो लोग ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं वो बिल्कुल सही है। यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। जब भी एल्काइल, एक्चुअली जो एल्काइल ग्रुप होता है, हम एल्काइल लगाते हैं तो एल्काइल में जो एक एच है वो क्या हो जाता है, एक एच कम हो जाता है। जैसे मीथेन, ठीक है, सी एच थ्री है तो this is a methane, C H four sorry, this is a methane. Methane में से एक एच आप कम कर दो तो ये आपका क्या बन जाएगा, एक एल्काइल ग्रुप बन, बन जाएगा। एल्काइल मतलब मिथाइल। अगर हम आपको दे दिया जाए C two H six, this is a ethane. C two H six को आप क्या बोलोगे, इथेन। अभी आपको इथाइल बनाने बोले तो सी टू एच फाइव कर दीजिए, this is a ethyl. Alkyl group लगता है तो एल्काइल ग्रुप है तो C H three. तो right answer option number B. आपको बताना है मीथेनल, यहां पर आपको नाम दिया गया है मीथेनल। मीथेनल इनमें से कौन है? एल्डिहाइड्स, कीटोन, मीथेनल का एग्जाम्पल पूछ रहे हैं, ठीक है। चलिए, एल्डिहाइड्स, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड या ईथर्स। मेथेनल इसमें से कौन है? चलिए राजीव जी आंसर कीजिए, आपने आंसर नंबर बी किया तो अब बाकी लोग आंसर करेंगे। मिथेनल किसका एग्जाम्पल है? एल्डिहाइड का, कीटोन का, कार्बोक्सिलिक एसिड का या ईथर का? अभिषेक एल्डिहाइड बोल रहे हैं, बाकी लोग? अल लगा हुआ है, मिथेनल। अल हम कब लगाते हैं? जब कौन सा फंक्शनल ग्रुप, क्रियात्मक समूह कौन सा होता है? राइट आंसर है option number A, aldehyde. Actually aldehyde जब हम लगाते हैं यानी कि सी एच ओ, जब ये ग्रुप लगेगा, सी एच ओ ग्रुप लगता है, इसी को हम बोलते हैं एल्डिहाइड। अभी आपको मीथेनल बोल रहा है तो मीथेन का मतलब होता है उसमें एक सी होना चाहिए, तो this is a H C H O, ये है आपका मीथेनल, मीथेनल। और हम लोग जब भी I U P A C name लिखते हैं तो क्रियात्मक समूह एल्डिहाइड के लिए जो हम लोग सफिक्स यूज करते हैं वो होता है अल, ठीक है। यदि आपका अल्कोहल होता तो हम ऑल यूज करते, कार्बोक्सिलिक होता तो सी ओ ओ एच के लिए हम लोग ओ एक एसिड लगाते। तो इस तरह से हम लोग आई यू पी ए सी को मेंशन करते हैं उनके नाम। तो मीथेनल किसका एग्जाम्पल है? एल्डिहाइड का है। गुड इवनिंग गुड़िया, हेलो। चलिए एल्केन्स का अभी आपको बताना है, sorry alkynes, so this is a alkynes. Alkyne का सामान्य सूत्र क्या है? एल्काइन पूछा गया है आपसे, ठीक है, अल्काइन।
एल्काइन का सामान्य सूत्र इनमें से क्या है? C N H two N plus two, C N H two N, C N H two N minus two या C N H two N. Alkyne, mainly alkyne हम लोग ट्रिपल बॉन्ड के लिए यूज करते हैं। जब हम लोग ट्रिपल बॉन्ड यूज करते हैं तब एल्काइन हम लोग लगाते हैं। तो एल्काइन का जो फॉर्मूला है वो कौन सा है? ऑप्शन नंबर थ्री बोल रहे हैं बहुत से लोग, सी। ओ Rashmi Bharti, okay, Poonam ji, Anurag, right answer option number C, C N H two N minus two, it is form triple bond. ठीक है, तो दिस इज अ एल्काइंस, यानी कि इसमें ट्रिपल बॉन्ड, राइट, बिल्कुल सही। Good evening Abhishek, hello. Next, कार्बनिक अम्ल के क्रियात्मक समूह को क्या कहते हैं? Functional group of organic acid, जो क्रिया कार्बनिक अम्ल होता है उसके क्रियात्मक समूह को क्या कहते हैं? ठीक है निहाल जी, मैं पूरा जनरल साइंस कवर करती हूँ Unacademy Plus पर। Functional group of an organic acid, organic acid का फॉर्मूला या जो ग्रुप है वो क्या होगा? एल्डिहाइड को बोलेंगे क्या organic acid? Ketones organic acid में आएंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड ऑर्गेनिक एसिड में आएंगे, या ईथर्स आएंगे कार्बनिक अम्ल में? So right answer option number C, very good. So carboxylic acid, carboxylic acid यानी ग्रुप होगा C O O H, like acetic acid C S three C O O H, formic acid H C O O H, ठीक है, oxalic acid C O O H single bond C O O H, this is a oxalic acid. तो acetic acid, formic acid, oxalic acid, these are the type of कार्बनिक अम्ल। नेक्स्ट, कैल्शियम की कमी से कौन सी बीमारी हो जाती है आपको ये बताना है। डेफिशिएंसी ऑफ कैल्शियम, यदि कैल्शियम की कमी हो जाएगी तो जो कंडीशन कॉज होगी वो क्या होगी? घेंगा, ग्वाइटर, एनीमिया, टेटनी या स्कर्वी। तो आपको बताना है कि कैल्शियम की यदि कमी हो जाए तो इनमें से कौन सी बीमारी हो सकती है? ग्वाइटर, एनीमिया, टिटेनी या स्कर्वी।
गाइस सेशन को लाइक कीजिए, जो लोग नए आए हैं और अभी तक उन्होंने लाइक नहीं किया तो सेशन को प्लीज लाइक कर दीजिए। ओके, सो राइट आंसर यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी। जो लोग ऑप्शन नंबर सी दे रहे हैं वो बिल्कुल सही है। यहाँ पर जो टिटेनी है वो आपका कैल्शियम की कमी की डेफिशिएंसी डिसीज है, कैल्शियम की कमी से, ठीक है, जिसमें आपके बोन्स मेनली जो लिम्स हैं यानी कि आपके पैर और हाथ, इस तरह से जो बोन्स होती है वो क्या हो जाती है, मोल्ड होना स्टार्ट हो जाती हैं, उसे हम लोग टिटेनी कहते हैं। यहाँ पर ग्वाइटर दिया है, घेंगा, जो आपका आयोडीन की कमी से होने वाला रोग है, ठीक है, आयोडीन से। एनीमिया, मेनली आपका एनीमिया यानी कि ब्लड की कमी हो जाना, ठीक है, ब्लड शॉर्टेज हो जाना। स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है, तो स्कर्वी विटामिन सी, जो स्कर्वी है ये एक स्किन डिसीज होती है, त्वचा से संबंधित एक रोग होता है स्किन डिसीज। तो राइट आंसर यहाँ पर है टिटेनी। हाँ, ट्विस्ट हो जाती है, यस, ठीक है। चलिए, एडीज एजेप्टाई, आपको बताना है एडीज, एडीज मॉस्किटो है, तो एडीज इजिप्टाई एक वेक्टर है, वो कौन सा रोग करता है? Yellow fever, dengue fever, जापानी एनसेफेलाइटिस या बोथ ए एंड बी। हाँ, एनीमिया आयरन से, यस, एक तरह से ब्लड की कमी हो जाना, ठीक है। सो निहाल जी, आप unacademy का सब्सक्रिप्शन लीजिए और unacademy पर केमिस्ट्री और बायोलॉजी फुल जनरल साइंस का प्लस कोर्स ज्वाइन कीजिए। एडीज इजिप्टाई आपको बताना है, जो एडीज इजिप्टाई है वो उससे क्या होगा? Yellow fever, dengue fever, Japanese encephalitis या ए एंड बी दोनों। ओके, रुचि दीपक, ओके, ठीक, राम जी, अरविंद ऑप्शन नंबर डी दे रहे हैं, फरिंद ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं। एक्चुअली यहाँ पर एडीज इजिप्टाई आ गया है, इसीलिए यहाँ पर right answer option number D होगा। जो येलो फीवर और डेंगू फीवर दोनों ही के वेक्टर होते हैं मॉस्किटो, तो मॉस्किटो में जो एडीज एजिप्टाई उसकी जो जीन मेनली स्पीशीज है वही रिस्पॉन्सिबल है, इसलिए राइट आंसर है option number D, A and B. निम्नलिखित में से कौन से पौधे को पौधा उभय पौधे को उभयचर कहा जाता है? पूरे प्लांट जगत का, पूरे पौधे के साम्राज्य का उभयचर इनमें से किसको कहते हैं? Amphibian of plant kingdom. Amphibian तो जानते हैं ना, उभयचर जैसे मेंढक होते हैं, वो जमीन पर भी रह लेंगे, पानी में भी रह लेंगे। ऐसे ही आपको बताना है पौधों पूरे प्लांट जगत का उभयचर या एम्फीबियन किसको कहा जाता है। सो गाइस ये लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से सारे लोग आंसर करेंगे।
एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम किसको बोला जाता है? टेरिडोफाइट्स को, ब्रायोफाइट्स को, अनावृत बीजी को या आवृत बीजी को? कौन से पौधों को एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम कहते हैं? कई बार ntpc group d, कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीटेशन में भी आया है, तो एक जनरल क्वेश्चन है आप लोगों के लिए क्योंकि ये कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ चुका है। पूनम बी दे रही हैं, राजीव बी, ओके, बाकी लोग अरविंद बी। जो लोग ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं, फरिंद राइट, बिल्कुल सही। जो लोग ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं, कृष्णपाल जी बिल्कुल सही, वो बिल्कुल सही है। यहाँ पर जो एम्फीबियन होता है प्लांट किंगडम का, वो ब्रायोफाइट को ही कहते हैं, ब्रायोफाइट्सा, क्योंकि ये कहीं भी कुछ रेंगने टाइप का होता है, मतलब इनका जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरह से बनता चला जाता है, इसलिए इनको बोलते हैं मेनली आपका ब्रायोफाइट्स। ठीक है, वेटलैंड में मिलता है, यस, जो टेरिडोफाइट्स है मेनली आपको वेटलैंड्स में मिलेंगे। तो एक बार हम लोग देख लेते हैं कि जो आपके ब्रायोफाइट्स है वो क्या सा दिखता है। तो यहाँ आप देख रहे होंगे ये कहीं भी पानी हो, ड्राई प्लेस हो, कहीं भी इस तरीके से इनका जर्मिनेशन हो जाता है, ये कहीं भी आ जाते हैं। This is a type of reptile, तो रेप्टिलिया टाइप से होता है, लेकिन ये दोनों जगह आ जाते हैं, इसीलिए इनको बोलते हैं एम्फीबियंस। ठीक है, सो राइट आंसर है option number B, these are the bryophytes. तो ये कौन है? ब्रायोफाइट्स है। आई थिंक आपको समझ में आ गए होंगे, आज के क्वेश्चन समझ में आ गए। सो राइट आंसर यहाँ पर था option number B. Okay, Aparajita, last question जो है वो ऑप्शन नंबर बी आएगा, ब्रायोफाइट्स लेना है हमको। ठीक है, टेरिडोफाइट्स आवृत बीजी अनावृत बीजी नहीं लेना है। ठीक है, सो आज के जो क्वेश्चन थे 25 क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। तो सेशन को पूरी तरह से प्लीज लाइक जरूर कीजिए, मैक्सिमम इसको शेयर कीजिएगा। जो मेरा नेक्स्ट क्लास होगा आपको डे आफ्टर टुमारो मिलेगा। ठीक है, तो अब आपको मेरा जो क्लास मिलेगी वो मिलेगी सैटरडे को, तो आप मुझे सैटरडे ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, unacademy पर अपना सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको मैक्सिमम जो, अ, टॉप एजुकेटर्स हैं उनका क्लासेस यहाँ पर आपको रेगुलर मिलेगा। ठीक है, एक अच्छा मॉक टेस्ट एंड, अ, जो प्रिपरेशन है वो आपको यहाँ पर मिल रही है। सारे subject, general awareness, general science, mathematics, reasoning, ठीक है, आरआरबी बैच अलग से है, प्रैक्टिस स्ट्रैटेजीज, कई सारी चीज़ें यहाँ पर मिल रही हैं। तो कोशिश कीजिएगा unacademy पर अपना सब्सक्रिप्शन लें और मेरा जो नेक्स्ट क्लास है वो आपका सैटरडे को सेम टाइम 5 PM पर मिलेगा। So till then, good bye, take care.